हेलो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स अब आपका ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन सीरीज चल रहा है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सीरीज में आपका पाँच क्वेश्चन सेट नंबर वन में डाले हैं। स्टेप बाय स्टेप ध्यान से समझने का कोशिश करिए, ठीक है? आपका पहला क्वेश्चन है what is the current in the circuit shown in below मतलब आपका एक सर्किट दिया गया है, उसमें एक डायोड कनेक्टेड है और दोनों इंड से आपका पोटेंशियल कनेक्टेड है, उसका आपका पोटेंशियल डिफरेंस को भी फाइंड आउट करना होगा और आपको इस सर्किट से कितने अमाउंट ऑफ़ करंट पास हो रहा है उसको ध्यान देना होगा कि कितना करंट बह रहा है इसमें, ठीक है? तो देखिए आपका डायोड का दो टर्मिनल होता है, एक होता है एनोड, दूसरा होता है कैथोड। तो एनोड टर्मिनल का कनेक्शन जो है माइनस फोर वोल्ट से है और कैथोड टर्मिनल का जो कनेक्शन है वो आपका क्या है, माइनस वन वोल्ट से है। इसका मतलब है एनोड टर्मिनल का जो पोटेंशियल है वो कम है, कैथोड टर्मिनल का जो पोटेंशियल है वो ज़्यादा है, क्योंकि माइनस वन क्या होता है, बड़ा होता है माइनस फोर से। इसका मतलब ये डायोड क्या होगा, रिवर्स बायस में होगा। जब डायोड आपका रिवर्स बायस में होगा तो डायोड आपका ऑफ होगा। जब सर्किट आपका ऑफ हो जाएगा तो करंट आपका बहेगा नहीं। इसका मतलब पहला क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो क्या होगा, जीरो एम्पियर होगा, ठीक है। जीरो एम्पियर में हम टिक आउट भी किए हैं। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, P type semiconductor can be obtained by adding. हम बताए थे कि सेमीकंडक्टर दो तरह का होता है, एक होता है इंट्रिंसिक, दूसरा होता है एक्सटेंसिव। एक्सटेंसिव सेमीकंडक्टर में आपका होता है पी टाइप और उसका अनदर होता है एन टाइप, ठीक है। तो पी टाइप सेमीकंडक्टर बनाने के लिए प्योर फॉर्म ऑफ द सेमीकंडक्टर में किसके साथ डोपिंग करेंगे, तो आप जानते हैं कि पी टाइप सेमीकंडक्टर बनाने के लिए जिसका वैलेंसी ट्राइवेलेंट होता है, जिसका वैलेंसी तीन होता है, उसी से डोपिंग करते हैं पी टाइप सेमीकंडक्टर बनाने के लिए। इसका मतलब इसका आंसर हो जाएगा गैलेनियम, क्योंकि गैलेनियम का ट्राइवेलेंट जो होता है वो ट्राइवेलेंट होता है, उसका वैलेंसी क्या होता है, तीन होता है, इसलिए पी टाइप सेमीकंडक्टर बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, गैलेनियम का यूज करेंगे, ठीक है। तीसरा नंबर क्वेश्चन है, what is the relation between alpha beta. Alpha और बीटा क्या है, आपका करंट गेन है, और आपसे पूछ रहा है कि अल्फा बीटा का क्या आपका रिलेशन होगा। तो आपको बताना है कि अल्फा बीटा में क्या रिलेशन होगा। चार ऑप्शन दिया गया है, इसमें से आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अल्फा इक्वल टू क्या हो जाएगा, beta dividing by beta plus one होगा। ये और दूसरा भी ऑप्शन यहाँ पर सेट कर सकता था, बीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, alpha dividing by one minus alpha होगा, बट यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट है, आप बी ऑप्शन को टिक आउट करिएगा, ठीक है। The concentration of electron is eight गुना आठ मल्टीप्लाई टेन के पावर फोर्टीन पर centimetre cube and that of the hole. Hole का कंसंट्रेशन भी दिया गया है और इलेक्ट्रॉन का भी कंसंट्रेशन दिया गया है। इलेक्ट्रॉन का कंसंट्रेशन आपका क्या है, एट मल्टीप्लाई टेन के पावर फोर्टीन है, और होल का कंसंट्रेशन जो है फाइव मल्टीप्लाई टेन के पावर ट्वेल्व पर सेंटीमीटर क्यूब है। इसमें से हम बेहतरीन ढंग से देख रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन का कंसंट्रेशन क्या है, ज़्यादा है विद रिस्पेक्ट टू होल का कंसंट्रेशन से। इसका मतलब जिसका कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा वही डिफाइन करेगा कि कौन सा सेमीकंडक्टर होगा। तो ये आपका इलेक्ट्रॉन का कंसंट्रेशन यहाँ पर ज़्यादा है होल की बनिस्बत, इसका मतलब ये जो आपका सेमीकंडक्टर होगा वो N type of the semiconductor होगा, ठीक है। अब लास्ट वाला क्वेश्चन है the reverse bias in PN junction diode. जब आपका रिवर्स बायस में पीएन जंक्शन डायोड होगा तो आपका कौन सा ऑप्शन सही होने जा रहा है? तो decreasing the potential barrier, increasing the potential barrier, increasing the number of minority charge carrier, increasing the number of majority charge carrier. इसका मतलब है जब भी आपका diode PN junction diode reverse bias में होगा तो उसमें क्या होगा, आपका पोटेंशियल बैरियर क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा। इसको याद रखिएगा, जब भी आपका डायोड रिवर्स बायस में होगा तो उसका पोटेंशियल बैरियर क्या हो जाएगा, आपका इंक्रीज हो जाएगा। इसका मतलब इंक्रीजिंग द पोटेंशियल बैरियर। ये भी क्वेश्चन बहुत सारा इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा गया है। इसका मतलब इसका आंसर क्या होगा, बी ऑप्शन होगा। इसका मतलब है कि आप इसको याद करिएगा कि रिवर्स बायस में पीएन जंक्शन डायोड जो होता है उसका कंडीशन होगा इंक्रीजिंग द पोटेंशियल बैरियर। तो ये पांचों क्वेश्चन का ऑब्जेक्टिव को ध्यान देना है। ये पांचों क्वेश्चन में, में से होप सो क्वेश्चन आ सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान से समझने का कोशिश करिए और अपने माइंड में, में, में <clears throat> स्टडी करके जाइएगा, ध्यान से समझ के जाइएगा कि इसका ये, ये ऑप्शन होने वाला है। थैंक यू स्टूडेंट। इसके बाद सेट नंबर टू देंगे, उसको भी ध्यान से पढ़िएगा। यदि आपको पसंद लगे तो चैनल को लाइक भी करना है और सब्सक्राइब भी करना है और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को शेयर भी करना है। और कुछ प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में लिख डालना है, यदि नहीं समझ में आए तो नेक्स्ट क्लास में उस प्रॉब्लम को सॉल्यूशन करेंगे। Thank you student.